नमस्कार जी, मैं हूं पुनीत। स्वागत है आपका आपके अपने show the secret of your life में। ये शो लगातार पॉपुलर होता जा रहा है और इस शो की जो पॉपुलैरिटी है वो मैं गिनती नहीं कर रही हूँ कि इतने लोग देख रहे हैं, इतने पसंद कर रहे हैं, लेकिन जो प्यार वाला तराजू और विश्वास वाला तराजू है वो ऊपर उठता जा रहा है। और उसके ऊपर उठने का सबूत ये है कि जब आप मिलने आते हैं, एक तो तब की बात कर रहे हैं, एक सड़क पर जाते जाते प्रोफेसर साहब को, प्रोफेसर Gurdeep Arora साहब को लोग जब मिलते हैं तो उनके गले लग जाते हैं। उनको पता भी नहीं होता कि उन्होंने, जानते भी नहीं होते, लेकिन लोग आके गले लग जाते हैं, कहते हैं कि आपका ये एपिसोड देखा, आपके उपाय हमने किए जो आपने कहा था और आज हम खुश हैं। बिना मिले, बिना कोई फीस खर्चे उनका भला हो गया। ये है the secret of your life. बार बार यही कहते हैं कि रहस्य जो है वो इर्द गिर्द घूम रहे हैं, ऐसे घूम रहे हैं, इतनी तेज रफ्तार से घूम रहे हैं कि आप उनको पकड़ नहीं पाएंगे। इसलिए प्रोफेसर साहब हमारे साथ हैं और आज जो हम बात करने वाले हैं उस उस बात के चक्कर में तो हम सब फंसे हुए हैं। बात होने वाली है धागों की, कुछ तवीतों की, कुछ ऐसी चीज़ों की जो हम अपनी ज़िंदगी में हमने, किसी ने हमें बांध दिया तो हमने उसे उतारा नहीं, और किसी ने कह दिया तो हमने मना नहीं किया, या हमें लगा कि कुछ जादू होने वाला है हमारी ज़िंदगी के साथ। क्या ऐसा जादू होता है क्या? यही हम जानेंगे। स्वागत कर लेते हैं पहले। बहुत बहुत स्वागत है जी आपका।
नमस्कार।
प्रोफेसर साहब, एक तो एक बार आप, आज मैं आपसे भी कहलवाना चाहूँगी। मैं तो हमेशा कह देती हूँ कि लोग जो हैं वो व्हाट्सएप पे आजकल बहुत कुंडलियाँ भेज रहे हैं, लोग फ़ोन करके उपाय पूछ रहे हैं। मैं तो हर एपिसोड में ये कह रही हूँ कि ऐसे मुमकिन नहीं है। एक बार चंद शब्दों में एक मिनट लेकर आप भी गुजारिश कर दीजिए, क्योंकि मुझे लग रहा है कि उतनी बात लोग नहीं मान पा रहे।
बिल्कुल सही। वैसे जब कुंडलियाँ आती हैं तो मुझे प्यार दिखता है आपका, बहुत अच्छा लगता है। लेकिन मैं व्हाट्सएप के ऊपर कैसे बता दूं, कैसे ठीक कर दूं, आप मुझे बताइए। मेरे पास समय होता है टाइपिंग करने का। रही बात ये जो फ़ोन है, फ़ोन मेरे असिस्टेंट के पास होते हैं, मेरे असिस्टेंट के पास ही होते हैं, वो मेरे को दिखाते हैं सर ऐसे ऐसे आया। चलो वो तो अच्छी बात है, आपने किया, आपका प्यार आया, लेकिन मैं कैसे रिपीट भेजूं, मैं अपनी बातें आप तक कैसे पहुंचाऊं? यही एक जरिया है। यही आप, आप मेरी माँ बैठे हो, मेरे से जो बड़े मेरी माँ जैसे, आप मेरी बहन बैठे हो जो मेरे बराबर के हैं, जो छोटे हैं मेरे बच्चे बैठे हुए हो, मेरे बच्चे, दिल से, मैं दिल से प्यार करता हूँ सबको, आपको।
लेकिन मैं ऐसे कैसे ठीक कर दूं, मुझे बताइए, क्या मेरा भी परिवार नहीं है? मैं नहीं घर जाता, मेरे पास समय, क्योंकि आपको पता है सुबह आठ बजे ऑफिस में आ जाता हूँ, आपका भला करने के लिए कोशिश करता हूँ, क्योंकि सुबह आठ बजे लोग बेचारे बठिंडा से लुधियाना तक तीन घंटे का रास्ता, और सिरसा से लुधियाना तक, हनुमानगढ़ से जो आते हैं उनको, उनका नाम ले रहा हूँ, वो बोलेंगे मेरा नाम आ गया। हनुमानगढ़ से,
और जो विदे-, विदेशी, विदेशों से भी आते हैं उनका भी जिक्र कर दीजिए आप।
<laughs> इंग्लैंड से एक लड़ी स्पेशल आई टिकट खर्च कर मिलने के लिए, स्पेशल, कितनी खुशी होती है। और जब वो स्पेशल आते हैं और कहते हैं प्रोफेसर साहब आपसे मिलने आई हूँ, मैंने आपका यूट्यूब के ऊपर वीडियो देखा था। देखिए, हालांकि मेरे कनाडा अमेरिका में चलते हैं एपिसोड, इंग्लैंड में नहीं चलते, फिर भी यूट्यूब के ऊपर किसी ने बताया, उन्होंने देखा, प्रोफेसर Gurdeep Arora भरा, मेरे एपिसोड आ जाते हैं। वो स्पेशल मिलने के लिए आए। मुझे नहीं पता था कि इतना लोग प्यार करते हैं। नॉर्वे से अभी आए, कितनी खुशी होती है इतनी दूर दूर से जब लोग मिलने के लिए आते हैं। मैंने बोला नॉर्वे तो बहुत अच्छा है भाई। कहते हैं रात को एक बजे तक धूप होती है गर्मियों में, नॉर्वे की बात कर रहा हूँ। और बर्फ़ जब ढलती है, इतनी बर्फ़ होती है, दिन होता है सुबह बारह बजे से लेकर तीन बजे तक, सिर्फ तीन घंटे का दिन होता है, साढ़े तीन बजे शाम हो जाती है। नॉर्वे की बात कर रहा हूँ, जहाँ से वो मिलने के लिए आई मेरे से। बहुत खुशी होती है इतनी दूर दूर से जब लोग मिलने के लिए आते हैं। और मुझे ऐसे लगता है कि मैं इस योग्य नहीं था, जो बनाया, जो प्यार दिया आपने मुझे, बहुत अच्छा लगता है कि आप मेरा परिवार बने, आप मेरे साथ जुड़े। इसीलिए जो मैं बातें बोलता हूँ, अंदर से मेरी बातें आती हैं, तो मुझे ऐसा लगता है शायद भगवान मेरे को बता रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ। इसीलिए सीक्रेट मेरे अंदर से आते हैं। अब तो शायद पाँच साल हो चुके हैं, पाँच साल में से ज़्यादा से ज़्यादा, पहले मैंने बीस साल तपस्या ज़रूर की, बाहर गया, घूमा, अब नहीं बाहर जा रहा क्योंकि समय नहीं लग रहा। लेकिन मैं अभी छुट्टी लेना चाहता हूँ, बाहर घूमने के लिए जाना चाहता हूँ और रिसर्च करना चाहता हूँ, उसके लिए मेरे पास समय चाहिए। और रिसर्च करके दोबारा से फिर आऊँ आपके सामने। अभी और रिसर्च बहुत बाकी है। मुझे ऐसा लगता है कि मेरी लाखों मृत्यु हो जाएंगी तभी ये रिसर्च ख़त्म नहीं होगी। बातों बातों में एक और बात मेरे अंदर भीतर से गुजरी, वो भी बता दूं।
लाखों पीर आए, पैगंबर आए, लाखों गुरुजन पैदा हुए, दुनिया को समझा समझा के थक गए, लेकिन दुनिया वैसी की वैसी ही है। जब तक मैं यहाँ पे बैठा हूँ तब तक आप मेरी बात सुनोगे, जब मैं नहीं आऊँगा तो 20 दिन के बाद भूलना शुरू कर दोगे मेरी बातें, जो जो मैंने बोली है। ऐसे ही पूरी दुनिया करती है। नहीं भूलनी चाहिए बातें जो हमारे गुरुजनों ने बोला, जो हमारे पूर्वजों ने बोला, जो हमारे बुजुर्गों ने बोला, जो हमारे ऋषियों मुनियों ने बातें बोली, उसको कभी नहीं भूलना चाहिए। आप ऐसे मत बनो, बदलिए आप अपनी दुनिया, खुश हो जाइए। तभी तो देखिए कि दुनिया में कितना कुछ है। एक बच्चा जब हंसता है उसकी हंसी को मत देखिए, उसके भीतर जो भगवान हंस रहा है उसको देखिए। कभी देखा है आपने? चलो आज मैं आपको एक सीक्रेट बताता हूँ। कहते हैं सीक्रेट मेरे अंदर से जब मिलते हैं, निकलते हैं, तो आपको भगवान मिलने की शक्ति, एनर्जी मिलती है। एक फूल जब सुबह सुबह खिलता है, ये सुबह सुबह तभी उठोगे जब मेरी बात मानोगे, सुबह उठते नहीं आप। सुबह सुबह उठने, सैर करने जाइए, सूर्य उदय से पहले फूल के पास खड़े हो जाइए। फूल देखिए कितना धीरे धीरे कैसे खुलता है। जब आपने फूल खिला हुआ देख लिया, भगवान मिल गया, इस बात की गारंटी देता हूँ। लेकिन ध्यान से देखिए, हम ऐसी बातों के ऊपर कभी भी प्रकृति को नहीं देखते जो भगवान ने बनाई है। जो इंसान ने चीज़ें बनाई हैं हम वो देखते हैं जो नाशवान है। वैसे तो हर चीज़ नाशवान है, जिसमें भगवान मिलता है वो चीज़ देखिए। आज इन्होंने बात की तवीज़ की, धागों की, वो मैं ज़रूर बताऊंगा साइंटिफिक रीज़न के साथ।
आपने आज एक मेरा भी धागा पहना हुआ था, मुझे तो याद भी नहीं कब का पहना हुआ है, तो आज आपने वो कैंची लेके काट दिया और मुझसे पूछा भी नहीं, तो एक तो मैं नाराज़ भी हूँ, लेकिन आप हमेशा साइंटिफिक रीज़न की बात करते हैं, तो आज आप बता दीजिए कि आप सबके धागे क्यों काटते फिरते हैं? <laughs>
जब मेरे पास आते हैं, रखी हुई है।
आपने अपने ऑफिस में कैंची रखी हुई है? <laughs>
<laughs> आप ज्योतिषी बन गए। सभी बात सही बात है। जो मेरे पास आते हैं, जिन जिन के धागे मैंने काटे हैं सबको पता है। मेरे ऑफिस में मैंने कैंची रखी हुई है अपने पास, जो भी मेरे पास आता है सबके धागे मैं काटता हूँ। क्यों? साइंटिफिक रीजन सुनिए ध्यान से। कोई भी मोली जब हम बांधते हैं, पंडित बांधता है मोली, हम कहते हैं हम किसी शादी में गए थे, वहाँ पंडित ने मोली बांध दी। हम किसी मंदिर में गए थे, वहाँ पंडित ने मोली बांध दी। अरे भाई, मोली बांधना मंगल कार्य का प्रतीक है।
आपके घर में मंगल कार्य होते हैं जब कोई पंडित मोली बांधता है, अगर उस मोली को नहाने से पहले उतार दिया जाए तब वो मंगल कार्य होता है, नहीं तो नहीं होता। अब सुनिए साइंटिफिक रीजन।
मतलब आपका ये है कि भीगनी नहीं चाहिए?
नहीं, साइंटिफिक रीजन समझाता हूं आपको, आप हैरान हो जाओगे कि मेरा जो धागा काटा वो सही काटा।
नहीं, क्योंकि जो मोलियां पहनी होती है, मैंने देखती हूँ कि जैसे दिवाली पे मोली पहनी तो वो चार पांच महीने लोग पहनते हैं, कहते कहते हैं कि खुद टूट जाए तो टूट जाए, हम तोड़ेंगे तो शायद कुछ अपशगुन ना हो जाए।
पहनते हैं, अब अपशगुन हो जाएगा। जब मैं धागे काटता हूं ना, मैं कहता हूं मेरी गारंटी है, जिन जिन लोगों ने मोलियां बीस बीस पच्चीस पच्चीस मोलियां बांधी हैं, मेरा जो शो देख रहे हैं वो अभी कैंची लीजिए, काटिए, रात को चैन की नींद सोओगे। इस बात की मैं अभी से गारंटी देता हूं। बांधिए, लगाइए, ऐसे करिए। अब साइंटिफिक रीजन बताऊंगा फिर काटोगे, ऐसे नहीं काटोगे, <laughs> क्योंकि जब तक साइंटिफिक रीजन नहीं बताता तब तक आप मानते नहीं। चलो सुनिए ध्यान से। जब हम कोई भी मोली और धागा जब हम बांधते हैं, जब हम सुबह नहाते हैं, उसका कलर उतरता है। वो कलर जब शुक्र बन जाता है, पहले मंगल होता है, फिर वो शुक्र बन जाता है, फीका पड़ जाता है। जब शाम तक उस शुक्र में सलाब आती है और स्मेल आती है, सूंघ के देखिए अपनी मोली को, स्मेल आ रही होगी, वो होता है बिगड़ा हुआ राहु। अभी खुर्दबीन लाइए, जो खुर्दबीन कहाँ से मिलेगी, जो लेबोरेटरी होती जहाँ खून टेस्ट होता है वहाँ खुर्दबीन मिल जाएगी। खुर्दबीन में अभी अपने धागे को देखिए, लाखों जीवाणु बीच में भाग रहे हैं। वो है राहु, बिगड़ा हुआ राहु। वो बिगड़ा हुआ राहु जब आप हाथ में लेकर जाते हो कहीं पे भी काम नहीं बनेगा। बिगड़ा हुआ राहु जब आप पहनते हो, खाना खाते हो, आपके भीतर अंदर जाता है। यह है साइंटिफिक रीजन। जाइए किसी लेबोरेटरी में, देखिए धागे को कितने जीवाणु जा रहे हैं बीच में। हम कहते हैं हमारी श्रद्धा और आस्था। अरे श्रद्धा और आस्था तो आपने तभी खत्म कर दी जब मोली को पहनकर नहा लिया, उसी टाइम इन मोली का अपशगुन हो गया। क्यों? क्योंकि मंगल को खराब कर दिया। मोली को ऐसे ही खोल कर रख दीजिए, उसको जल प्रवाहित कीजिए, नहीं तो आप अगर कहीं दूर से लाए हो, आपका जो पलंग वगैरह उसके साथ बांधिए, फिर उसको उतारना तो पड़ेगा क्योंकि वो भी गीला हो जाता है। आप चलते पानी में जल प्रवाहित कर दीजिए। पहली बात तो बंधवानी भी नहीं चाहिए। मैं कोई मोली धागा नहीं पहनता, लोगों के काटता हूँ धागे, कैंची मैंने रखी हुई ऑफिस में। और जो भी कोई आता है कहते हैं प्रोफेसर साहब आपने मेरी ज़िंदगी बनाती, मैं सोया नहीं था इतने सालों से, आज सोया हूँ। क्यों? क्योंकि बिगड़े हुए राहु को साथ लेकर घूमेगा तो सोएगा कहाँ, चैन कहाँ से आएगी? रास्ते में बंद हो जाएगा, ट्रैफिक जाम हो जाएगा, रास्ता निक नहीं आएगा। दिल्ली का सफ़र आपका पाँच घंटे का था, पंद्रह घंटे में आओगे।
फिर आप बोलते हो जी मैंने तो बांधा था, मेरे साथ अच्छा क्यों नहीं हुआ, अच्छा कैसे हो? इसीलिए आपने कभी जिंदगी में ऐसा नहीं करना। जो भी धागे तबीत होते हैं वो नहीं बांधने चाहिए। आज सुनिए धागे तबीतों का। गुरु नाइन हाउस में नौवें घर का मालिक है गुरु, पंचम घर का मालिक है गुरु। कारक तत्व की बात कर रहा हूं, कारक तत्व। पंचम घर का कर्ता धर्ता, दूसरे घर का कर्ता धर्ता, नौवें घर का कर्ता धर्ता, नौवें घर का कर्ता धर्ता है गुरु। जब हम कोई भी तवीत हाथ में बांधते हैं, काला धागा हाथ में बांधते हैं, उसको निकालते नहीं, उसको चेंज कर लेना चाहिए अगर बांधते हो तो। कई दफ़ा होता है कि लड़कियां कहती हैं हमें नज़र लग जाती है। अरे भाई नज़र लग जाती है तो दूसरे दिन उतार के नया पहन लीजिए। ये सब वहम भरम है, मैं इन बातों को नहीं मानता, मैं कोई तबीत धागे को नहीं मानता। सारी दुनिया के धागे मैं काटता हूँ जो मेरे पास आते हैं, इतने बुरे ग्रह लेकर। सबको पता है जो मेरे पास आते हैं सभी तबीत मैं ऐसे ही तोड़ देता हूँ, मेरे को तो कुछ होता नहीं है। मैं तो और भी अच्छा ज्ञान मेरे पास भीतर आ रहा है, क्योंकि लोगों के तबीत धागे तो मैं काटता हूँ भाई। इसलिए वहम भरम से निकलिए, इन बातों से दूर जाइए। कोई भी तबीत धागा आपका अच्छा करने वाला नहीं है, बुरा होने वाला है। वो कैसे, सुनिए। कोई भी गुरु को, गुरु का मंत्र लिखा आपने, शुक्र का मंत्र लिखा और किसका मंत्र लिखा, एक चांदी की ढोलकी होती है उसमें डाल देते हो। सुनिए ध्यान से, बहुत बारीकी में बताऊंगा। पहली बात तो वो ढोलकी चांदी की होती नहीं है, डुप्लीकेट होती है। वो धातु की बनती है, वो राहु की बनती है, मिक्स धातु की। वो तो आपने गुरु को बंद कर दिया बिल्कुल, और काले धागे में पहली बात तो है गुरु को काला धागा शनि का, राहु का, गुरु को काले धागे के बाद बांध के भाग रहे हो, गुरु को बांध के राहु और शनि के साथ आपका अच्छा हो जाएगा। चलो एक बात मेरे अंदर से भीतर से एक और निकली अभी अभी, क्योंकि मेरे अंदर से जो ज्ञान निकलता है पता नहीं अंदर से कहाँ से आता है, और आपको बताने के लिए हम कहते हैं, मैं किसी को बताता हूँ, अरे भाई कुछ मेरे उपाय ऐसे भी होते हैं, मैं पचास ग्राम सुरमे की डली ज़मीन में दबा दूँ, कहते हैं हम रंदा लेके जाएं फिर वहीं पे छोड़ के आ जाएं। मैंने कहा वाह भाई क्या बात है, मैंने तो बताया भी नहीं आपको, आपने ऐसे कैसे बोल दिया। कहते हैं हमको पहले ही बताया हुआ था, हमने उजार लिया था और वहीं पे दबाया, वहीं पे छोड़ दिया। मैंने कहा एक शनि ठीक करने के लिए आपने मंगल, और मंगल क्या है, जो तीखी चीज होती है, लोहा क्या है शनि, और जो उसकी हत्थी होती है लकड़ी की वो क्या है गुरु। मैंने कहा एक शनि ठीक करने के लिए मंगल, गुरु और शनि वहां पे फेंक के आ गए, क्या बात है, अच्छा करके आए आप। ओहो हो, हमें तो पता ही नहीं था। फिर क्यों करते हो ऐसी बातें, पहले सुनो उपाय को अच्छे ढंग से। सुरमे की डली आपने ये थोड़ी ना है कि दो फुट पांच फुट आपने दबा देनी है।
सुरमे की डली कच्ची मिट्टी, कच्ची मिट्टी झिगीली मिट्टी होती छोटी सी, हाथ से ऐसे पीछे कीजिए, हाथ से दबाइए ताकि आपके हाथ से लगे, ना कि आप रंदे से किसी चीज़ से ऐसे उखाड़ो, उसको वहीं पे फेंको, फिर आपका ग्रह वहीं पे खराब हो गया। दो ग्रह आप खराब करके आ रहे हो, एक उपाय करके आ रहे हो, बहुत अच्छी बात है। फिर आप बोलते फोन पे हमने ये करना था, ये कर दिया, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, और भी ग्रह खराब कर दिए फोन के ऊपर पूछने से। आकर मिलिए अच्छे ढंग से, तभी तो समझा पाऊंगा मैं। इसलिए हम क्या करते हैं, कौन से ग्रह खराब करते हैं। जब हम कोई भी तबीत धागा, कौन सा तबीत था, गुरु का, उसको राहु में बांध लिया, काला धागा जेट ब्लैक राहु, जो ब्लैक कम होता है वो शनि, आपने राहु और शनि के साथ बांधा, और जो गोल गोल बांधा वो बुध। बरीकी में, बहुत बरीकी में बताता हूं। जो चमकदार धागा शुक्र, बिना चमक के शुक्र नहीं। और बरीकी में, कितना बरीकी में जाऊं, ये ग्रह ऐसे है कि और बरीकी में बरीकी में जाते रहोगे आप। आपने इतने ग्रहों को खराब करके आपने क्या दिया, ये हमने तबीत बांधा हुआ है, यानी कि सात आठ ग्रह खराब करके आप गले में बांध कर चल रहे हो। ऐसा नहीं करना चाहिए। कोई भी तबीत धागा, ज़्यादातर लोगों ने बड़ा रुद्राक्ष पहने होते हैं, हमने ऐड देखी टीवी में, एक मुखी रुद्राक्ष, पांच मुखी रुद्राक्ष, बीस सात मुखी रुद्राक्ष पहन लिया, ग्यारह मुखी रुद्राक्ष पहन लिया, बहुत अच्छा हुआ, वाह बहुत अच्छा हो गया, ठीक है, मैं आपकी निंदा नहीं कर रहा, लेकिन जो रुद्राक्ष होता है भोले शंकर का होता है। क्या रुद्राक्ष लगाकर आप सोते नहीं? क्या रुद्राक्ष पहनकर आप बाथरूम में नहीं जाते? क्या रुद्राक्ष बांध कर आप बातें नहीं करते झूठी मीठी? क्या करते हो आपको रुद्राक्ष पहन के? हम बोलते हमने तो पहन लिया, बहुत अच्छा होगा, मेरे लिए बहुत अच्छा। सबके रुद्राक्ष मैं उतारता हूँ, सबके तबीत धागे मैं उतारता हूँ। कैंची रखी हुई मैंने ऑफिस में, जब भी मेरे पास कोई आता है पहले मैं बताता हूँ गले में क्या है भाई, हाथ में क्या है, सब उतारो। सभी जितने भी आपने स्टोन पहने हुए हैं, कौन कौन से स्टोन पहने, सभी उतारो। ये स्टोन आपके लिए अच्छा, ये पहने रखो, बाकी सब उतार दो। और पचास परसेंट ऐसी कैसे ठीक करता हूँ? ऐसी तो ठीक करता हूँ मैं, ऐसे थोड़ी ना मैं बोलता हूँ पचास परसेंट जब मेरे पास आओगे ठीक हो जाओगे। कैसे ठीक हो जाओगे? जब आपको ऐसे मैं देखूंगा आपने कौन से कपड़े पहने हैं, कैसे आए हो मेरे सामने, आपका पहनावा कैसा है। अगर आप ज़्यादा डीप गले पहनने से शुक्र खराब होता है, गुरु खराब होता है, पता है आपको। मैं आपका पहनावा को अच्छा करता हूं, फिर इससे क्या होता है, जब हम ऐसे करते हैं तो हमारे ग्रह ही तो खराब होंगे। मुझे पता चलता आप ऐसे हो, उसको कपड़ों की ओर देखता हूं, जिसके कपड़े जैसे पहने हैं वही ग्रह खराब होता है।
जो इंसान ज्यादा कलर वाइट पहनता है उसका शुक्र खराब होता है। जो इंसान ब्लैक कलर पहनता है उसका शनि खराब होता है। जो इंसान ग्रीन कलर पहनता है उसका बुध खराब होता है।
आप भी हमेशा वाइट ही पहन के रखते हो।
बिल्कुल सही बात है। मेरा लकी कलर ब्लैक था, मैंने वाइट कर दिया। मैंने वाइट इसलिए किया, मैंने कहा ग्रहों को चेंज करना चाहता हूं मैं। मैंने सभी ग्रहों को ठीक किया हुआ है। कैसे? क्योंकि मैं चलता ही नहीं हूं। मैं क्या करता हूं, ग्रह जैसा कहते हैं मैं वैसा ही करता हूं। शांति कहां मिलेगी? वाइट कपड़े से। भगवान कैसे मिलेगा? वाइट कपड़े।
लेकिन शुक्र खराब हो गया तो?
शुक्र अगर आपका खराब है तो वाइट कपड़ा पहनते हो फिर खराब होता है, अगर क्रीम कपड़ा पहनते हो फिर शुक्र ठीक हो जाता है। बहुत से भेद है। शुक्र आपका पहले से खराब हुआ, आपने वाइट कपड़ा पहना और भी खराब हो जाएगा। लेकिन अगर क्रीम पहनते हो तो शुक्र खराब नहीं होता। लेकिन देखना पड़ेगा आपका शुक्र कौन से घर में।
वैसे अ, अ, पहले भी जो कपड़ों के बारे में, पहरावे के बारे में आप अपने पहले एपिसोड्स में भी बता चुके हैं, लेकिन लोग इसके बारे में और जानना चाहते हैं, तो आप वादा कीजिए कि आप बहुत जल्दी कुछ ऐसा भी एपिसोड लेके आएंगे जो ऊपर से नीचे तक, सिर से लेके पैर तक जो पहरावा है वो अ, किसको कैसा फबेगा, अ, भाग्य के हिसाब से वो आप बताएंगे।
भाग, ठीक है, जरूर, लगन के हिसाब से।
<laughs> जी।
बिल्कुल सही, लगन के हिसाब से कौन सा कपड़ा डालना चाहिए।
तो जी।
आपको मैं बता दूं, लोग क्या करते हैं, बातों बातों में बात फिर चली। जैसे कि जिसका मेष लगन होता है, मेष लगन मंगल का होता है, लोग काले कपड़े पहनते हैं, हालांकि मंगल और शनि दोनों दुश्मन होते हैं। शुक्र का लगन को, शुक्र का लगन होता है वृष लगन, दो नंबर लगन, दो नंबर लगन को सफेद पहनना चाहिए। वो
इस पे हम आएंगे, लेकिन इस पे हमें थोड़ी जानकारी नहीं चाहिए, इसमें हमें पूरी जानकारी चाहिए।
बड़ी पूरी जानकारी, हाँ।
तो हम बात वहीं वापस लेके जाते हैं। आपने बोला कि मैं कि कोई भी किसी भी तरह की कोई मोली नहीं डालता, कोई धागा नहीं डालता, लेकिन बात ये है कि ये जो रीतें हैं ये सदियों से चली आ रही हैं।
नहीं
हमारे घर में जब कोई हवन होते हैं या अ, पंडित जी को बुलाते हैं तो मोली जो है उसमें मेन इंग्रेडिएंट मंगवाते हैं कि मोली जो है वो पूजा की थाली में होनी चाहिए। अगर बांधनी ही नहीं है तो फिर होनी क्यों चाहिए?
नहीं, मंगल कार्य जब हम करवाते हैं तो मोली को पहले से आधार देते हैं। जैसे हम वस्त्र निकालते हैं, गणेश जी का वस्त्र मोली तोड़ी वहां पे रख दिया, लक्ष्मी जी का वस्त्र मोली तोड़ी वहां पे रख दिया, वो मोली आपके भीतर बांध दिया, वो शाम तक बांधनी चाहिए। सुबह उठने जब नहाते हो वो निकाल देनी चाहिए। मैं आपको साइंटिफिक रीजन बताता हूँ हर बात के पीछे, क्योंकि मंगल कार्य का प्रतीक है, मोली को रखना चाहिए बीच में। ये नहीं कि नहीं रखना चाहिए, रखना चाहिए। ये नहीं तो कोई आपने हवन करवाया, आप राख मल लो अपने सिर के ऊपर, फिर हवन करवाया था आपने, आपने हवन करवाया, लकड़ियां को बाहर से मारे, लकड़ियों को जला रहे हो भाई, घर में रख लो लकड़ियां, हवन के लिए मंगवाई थी, मंगवानी ही क्यों चाहिए? मंगवानी चाहिए। उसका क्या रीजन है, किसके व्रतों के लिए थी, वो व्रतों हो चुकी है, हवन हो चुका है। ये नहीं कि हवन अभी चल रहा है मोली बांधे ही रखो।
उसको निकाल दीजिए। हमारे कर्मकांडी बहुत अच्छे अच्छे सूझवान पंडित हैं, उनको बोलना चाहिए सबको, अरे भाई नहाने से पहले मोली उतार देनी चाहिए, सबको बोलना चाहिए, सभी पंडितों को बोलना चाहिए। ऐसा मैं बता रहा हूं, तकरीबन हो सकता है कि मेरी बात से कुछ सहमत हो, कुछ सहमत ना हो, क्योंकि दुनिया को समझाना, पूरी दुनिया को समझाना, कहते हैं हर किसी को समझाने के बस में बात नहीं, क्योंकि किसी का मन कैसा होता है, किसी की धारणा कैसी होती है, किसी के विचार कैसे होते हैं। लेकिन जो मेरे विचार है, मैं अपने विचार अपने आगे रख, आपके आगे रख रहा हूँ। इसलिए मोलियों को भीगने मत दीजिए, जब वो भीगेगी उसमें कीटाणु पैदा होंगे। मैं साइंटिफिक रीज़न के ऊपर चलता हूँ, अगर साइंटिफिक रीज़न नहीं होता तो मैं आपको नहीं बताता। चलो जिस जिसके ऊपर बादी है आप लीजिए खुर्दबीन और देखिए कितने कीटाणु घूम रहे हैं बीच में। चलो ये खुर्दबीन नहीं है तो छोड़ो खुर्दबीन की बातें, सूंघिए, स्मेल आ रही है ना, ये राहु ही है। चलो इसके पीछे और थोड़ा सा बारीकी में जाता हूँ। आप अपनी बनियान जो नीचे डाल रखी है शर्ट के नीचे, उसको थोड़ा सा गीला कर लीजिए, ऊपर शर्ट डाल लीजिए, शाम तक क्या होगा, स्मेल आ जाएगी। कोई बात नहीं, अभी मत उतारिए, अगले दिन वही बनियान पहने रखिए, नहाइए, वही बनियान पहन लीजिए गिल्ली गिल्ली, वही ऊपर ही सुखाइए मत। दो, और दूसरे दिन ही शाम को सड़ने की बदबू आनी शुरू हो जाएगी। रुक जाइए अभी नहीं, तीसरे दिन फिर वही बनियान पहनी है, गीली गीली पहन लीजिए। चौथे दिन आपके पास कोई बैठेगा नहीं, वो बड़ी बनियान है, ज़्यादा स्मेल आएगी। अरे भाई छोटी सी मोली है, कम स्मेल आती है, आपको सूंघने की आदत पड़ जाती है। कहते हैं जैसे हम रूम में बैठते हैं वैसी स्मेल की हम आदी हो जाते हैं। अरे भाई उतारिए, पता चलेगा आपको आपने कौन से और कितने ग्रह ठीक कर दिए। ये मैं साइंटिफिक रीजन से बताता हूँ, हर बात के पीछे लॉजिक बताता हूँ, इसीलिए लॉजिक बताता हूँ ताकि आपको आसानी से समझा सकूं। एक बहुत बड़ा बंदा था, मैं उसका नाम नहीं लूंगा, उसने बोला प्रोफेसर साहब आप इतना बारीकी में बताते हो, ये बात को आपने सही नहीं बोला, ये बात को आपने ऐसे नहीं बोला। फिर वही बात आ गई। मैंने कहा भाई आप, मैं उस गांव में से हूं जिस गांव में लाइट भी बहुत कम आती थी। अगर इतने छोटे से गांव से उठकर मैं आपके सामने आया हूं, आप इतने बड़े शहर में लेकर क्या किया? खोज की। हम दूसरों की बुराइयां निकालने की कोशिश करते हैं, उसको ये नहीं देखते कि वो इतने छोटे से गांव से इतनी बड़ी खोज की। जो भी इंसान खोजी होता है उसको ये ना देखिए कि उसकी बुराइयां, ये देखिए कि कितनी बड़ी खोज की है। आप ये देखिए कि जो आपको मैं बातें बताता हूँ आप ठीक होते हो तो मुझे बहुत खुशी होती है जब आप ऑफिस में आके ये बोलते हो कि हमने आपका एपिसोड देखा था, हम ठीक हो गए, बस आपके दर्शन करने के लिए आए हैं। क्या बात है। मैंने कहा बिना मैं मैं जानता भी नहीं होता, वो मेरा धन्यवाद करके चले जाते हैं, तो मुझे पता भी नहीं होता। कहते हैं हमारे बच्चे सुधर गए। माएँ कहती हैं कि हमारा बच्चा ऐसा नहीं था, कितना अच्छा हो गया, मेरे को बुलाता भी नहीं था, कितना अच्छा हो गया। लेकिन यहाँ पे मैं एक बात बोलूँगा, क्योंकि एक बच्चे ने आके शिकायत की माओ के लिए, सुनिए ध्यान से, बुजुर्गों के लिए एक बच्चे ने पहली दफ़ा शिकायत की। कहते आप बुजुर्गों की रिस्पेक्ट करते हो, बुजुर्ग बहुत आपको मानते हैं, लेकिन आप कहते हो, जितने बच्चों को कहते हो बुजुर्गों की रिस्पेक्ट कीजिए, कभी बुजुर्गों को बोला बच्चों की भी रिस्पेक्ट कीजिए? कभी बुजुर्गों को बोला कि आपने बच्चों की रिस्पेक्ट नहीं की तो क्या होगा? चलो बताता हूं उन बुजुर्गों को। अरे भाई, केतु होता।